आज की Recipe मेरे घर में सबकी फेवरेट है और जिस भी फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को मैंने ये खिलाई, सबको मज़ा ही आ गया। आप शायद बिलीव नहीं करेंगे कि ये highprotein pavbhaji इतनी टेस्टी हो सकती है। प्रोटीन के लिए कोई पनीर या टोफू भी नहीं डाला और इसे बनाना तो इतना आसान कि बच्चे भी इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं। कोई प्याज टमाटर भुनना नहीं है, ना सब्जियों को फाइनली चॉप करना है। और अगर आप बैचलर या स्टूडेंट हैं तो इस Recipe को देखने के बाद आप रेगुलर pavbhaji ही बनाना पसंद करेंगे। और अगर आप डाइट पर हैं तो वो ऑप्शन भी मैं आपको आगे बताऊंगी। मेरी गारंटी है कि आपके घर में ये सबको बहुत पसंद आएगी और सब आपको thank you बोलेंगे और आप मुझे याद करेंगे। तो आइए बनाते हैं ये क्विक और Healthy वाली pavbhaji. आपका हर एक लाइक और कमेंट मुझे ग्रो करने में हेल्प करता है, तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके एक छोटा सा कमेंट ज़रूर लिखें। तो आइए Recipe को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ना लहसुन अदरक मिर्ची का पेस्ट बनाएंगे। इसके लिए मैंने ना दस कलियां ले ली है लहसुन की। लहसुन थोड़ा सा अच्छी क्वांटिटी में डालें, pavbhaji में अच्छा टेस्ट आता है अगर आप लहसुन खाते हैं तो। दो से तीन हरी मिर्च ले ली है और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा ले लिया है। बिना पानी डाले मैं इसको बस एक बार मिक्सी में चला रही हूँ और ये देखिए इस तरह से हमारा दरदरा सा पेस्ट तैयार हो गया है। तो इसको एक बोल में निकाल रही हूँ। हमारी pavbhaji में हम डालेंगे ढेर सारी सब्जियाँ। तो इसके लिए मैंने ना रफली चॉप करके गाजर, आलू, लौकी, प्याज, बीटरूट और थोड़ी सी शिमला मिर्च ले ली है। अब एक प्रेशर कुकर ले रही हूँ। जैसा कि मैंने बताया बहुत ही आसान सी वन पॉट Recipe है। मैंने यहाँ पर ना रफली चॉप करके गाजर ले ली है। दो छोटी छोटी गाजर थी, मैंने उसको चॉप कर लिया है। अगर आप सीज़न की विंटर वाली गाजर लेते हैं तो थोड़ी सी कम ले लें क्वांटिटी, क्योंकि वो थोड़ी सी मीठी होती है। अब एक बड़े साइज़ का आलू ले लिया था चॉप करके, छोटे हों तो फिर आप दो ले सकते हैं। और उतनी ही क्वांटिटी मैंने लौकी की ले ली है, उसको भी रफली चॉप कर लिया था। एक छोटा सा बीटरूट ले लिया है, अच्छा सा कलर आएगा भाजी में। और एक ना मीडियम साइज़ का प्याज लिया था, उसको फाइनली चॉप करने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास फाइनली चॉप था तो मैंने वो ही ले लिया है। और एक छोटी शिमला मिर्च ले लें या फिर आधी शिमला मिर्च को भी आप चॉप करके ले सकते हैं। आधा कप मैंने फ्रोज़न मटर ले लिए हैं, इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर को भी चॉप करके डाल रही हूँ। और साथ ही में ना जो अदरक मिर्ची का पेस्ट बनाया था ना लहसुन के साथ, उसको भी डाल दिया है। अब हमारी भाजी का जो हीरो इंग्रेडिएंट है ना वो हम डालेंगे। तो ये है मूंग, भीगे हुए मूंग हैं। ग्रीन मूंग को मैंने रात भर के लिए भिगा दिया था। आप देख सकते हैं इनके हल्के हल्के से इसमें स्प्राउट्स आ गए हैं। ध्यान रखेंगे कि जब हम भाजी में यूज़ करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा इसको स्प्राउट ना करें, क्योंकि अगर अंकुरित हो जाएंगे ना मूंग तो फिर हम उसको जब ब्लेंड करेंगे ना तो उसके जो स्प्राउट्स हैं ना वो अच्छे से ब्लेंड नहीं होंगे भाजी में। तो हम सिंपली जो भीगे हुए मूंग होते हैं ना वही लेंगे, लेकिन ध्यान रखें कि मूंग को अच्छे से हम आठ से दस घंटे ज़रूर भिगा लें। फिर अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ छोटा चम्मच डाल दिया है रेगुलर नमक, आधा छोटा चम्मच डाल रही हूँ काला नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर डाला है, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर डाल रही हूँ और ये pavbhaji का मसाला डाल रही हूँ। करीब तीन चम्मच मैंने इसमें डाला है। आप बाकी अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हैं, आपको जैसा पसंद हो, स्ट्रॉन्ग या फिर माइल्ड। और अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मैं आपको आगे उसका भी तरीका बताती हूँ कि आप भाजी मसाला एक बार में नहीं डालेंगे तो आपको क्या करना है।
और फिर मैंने इसमें ना बटर डाल दिया है करीब दो बड़े चम्मच, क्योंकि ना pavbhaji में बटर का बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। तो अगर आपको किसी तरह का परहेज़ नहीं है तो आप इसमें बटर ज़रूर डालें अच्छी क्वांटिटी में। और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ एक से डेढ़ कप के जितना पानी। अगर आप डाइट पे हैं तो आप फिर बटर को पूरा स्किप भी कर सकते हैं। और अगर आपने ध्यान दिया हो तो मैंने इसमें ना गोभी नहीं डाली है। फूल गोभी या पत्ता गोभी कुछ भी डाल देते हैं ना तो उसकी एक अलग सी ना स्मेल होती है, तो उससे ना फिर pavbhaji का टेस्ट थोड़ा सा स्पॉइल हो जाएगा। तो गोभी को आप अगर स्किप करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एक और चीज़ बताना चाहूँगी कि जैसे ग्रीन में ना मैंने इसमें सिर्फ मटर डाले हैं, अगर आप बीन्स वगैरह भी ऐड करना चाहते हैं ना तो फिर थोड़ा सा क्वांटिटी कम ही डालें, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा हम ग्रीन कलर डाल देंगे ना तो फिर pavbhaji का कलर जो है ना वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा। अब मैं प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा के इसको चार विसल आने तक कुक कर लूँगी और फिर जब तक प्रेशर पूरा रिलीज़ नहीं होए हम प्रेशर कुकर को खोलेंगे नहीं। ये देखिए प्रेशर कुकर का स्टीम पूरी रिलीज़ हो गई है, तो प्रेशर कुकर को खोल रही हूँ। ये देखिए अच्छे से सब्जियाँ हमारी कुक हो गई है। तो अब या तो अगर आपको बहुत ज़्यादा मैश की हुई नहीं पसंद है pavbhaji, तब तो आप ऐसे मैशर की हेल्प से इसको मैश कर सकते हैं, या फिर ऐसे हैंड ब्लेंडर लें और ब्लेंडर की हेल्प से आप इसको अच्छे से ब्लेंड कर लें। मैं यूजुअली इसे ना ब्लेंडर से ही ब्लेंड कर लेती हूँ ताकि सारी सब्जियाँ ना बहुत ही अच्छे से एक सार हो जाती है। और ये देखिए हमारी सब्ज़ी एकदम अच्छे से ब्लेंड होके रेडी हो गई है भाजी हमारी ऑलमोस्ट। और अगर इस पॉइंट पे आपको ये थोड़ी सी गाढ़ी लगे तो आप इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करके इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं। मुझे ये एकदम सही लग रही है। और अगर बाई चांस ऐसा हो कि ये थोड़ी सी पतली हो जाए, आपने पानी ज़्यादा डाल दिया हो, तो फिर आप इसको फ्लेम पर रखकर थोड़ा सा कुक कर लेंगे तो ये सही हो जाएगी। अब मैं ना इसमें थोड़ी सी अच्छी खुशबू और टेस्ट के लिए ना एक बड़ा चम्मच बटर डाल रही हूँ और साथ ही में डालेंगे ढेर सारी धनिया की पत्तियाँ, एकदम अच्छे से कटी हुई धनिया की पत्तियाँ डाल दी है मैंने। आधा नींबू का रस डाला है, नींबू का रस इसमें ज़रूर डालें, बहुत बढ़िया सा टेस्ट आता है। और फिर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। भाजी हमारी एकदम तैयार है, इसको दोबारा कोई कुक करने की ज़रूरत नहीं है। ट्रस्ट में अगर आप इसे टेस्ट करेंगे ना तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि इसमें हमने आलू को स्किप करके इसमें मूंग वगैरह ऐड किया है। अब भाजी तो हमारी तैयार हो गई है। अब ये देखने में और थोड़ी सी अच्छी लगे उसके लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा मेल्टेड बटर लिया है और उसमें थोड़ी सी लाल मिर्ची होती है ना, कश्मीरी लाल मिर्ची, उसका तड़का लगा दिया है। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, जैसा कि मैंने बताया था, आपके घर में अगर छोटे बच्चे हैं या बुजुर्ग हैं जो कि pavbhaji का मसाला या फिर हरी मिर्च नहीं खा सकते, तो अब आप बॉइलिंग के टाइम पर जो हमने हरी मिर्च डाली थी ना अदरक लहसुन के साथ, तो हरी मिर्च को स्किप कर दें और pavbhaji का मसाला बहुत थोड़ा सा या फिर बिल्कुल भी नहीं डालेंगे तो भी चलेगा। और फिर इस पॉइंट पर आप ये बटर में ना थोड़ा सा हरी मिर्च का पेस्ट डालें और pavbhaji का मसाला जैसा आपको पसंद हो उस हिसाब से डालकर और हल्का सा कुक करके आप इसमें मिक्स कर देंगे तो फिर आपकी एकदम बढ़िया सी pavbhaji तैयार हो जाएगी। अब भाजी के टेस्ट को दोगुना करने के लिए हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सी masalapav इसके साथ खाने के लिए। तो मैंने यहाँ पर दो पीस पाव ले ली है। तवे पे हम थोड़ा सा बटर डालेंगे और अच्छे से इसको स्प्रेड कर दिया है। अब पाव के टेस्ट को और भी इन्हांस करने के लिए मेरे पास थी लाल मिर्च और लहसुन की चटनी।
ये ना मुंबई streetfood में यूज़ करने वाली ना बहुत ही स्पेशल सी चटनी होती है। इसकी Recipe मैंने Mumbai masala sandwich Toast और Mumbai masala Pattice Pav की Recipe में शेयर किया है। दो डिफरेंट वेरिएशंस बताए हैं तो आप उसे प्लीज़ चेक कर लें। और जस्ट इन केस अगर आपके पास ये चटनी अवेलेबल नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा pavbhaji का मसाला डाल रही हूँ, थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ डाली अच्छे से कुक करके और हम इसमें पाव डाल देंगे। पाव को अच्छे से हम दोनों तरफ से कुक कर लेंगे बटर लगा के। और ऐसे इस तरह से सेकने से ना पाव का भी टेस्ट बहुत ही इन्हेंस हो जाता है और pavbhaji बहुत ही मज़ेदार लगेगी। तो ये हमारी पाव भी बनके तैयार है, ये देख सकते हैं कितनी मज़ेदार सी लग रही है। तो आइए इसे गर्मा गर्म एंजॉय करते हैं। एक बार मेरे कहने से ना आप इस Recipe को ज़रूर ट्राई करें, I am sure ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और अगर आप मेरे वीडियोज़ को फॉलो करते हैं तो आपको पता ही होगा कि मैं रेगुलर खाने को टेस्टी बनाने के साथ साथ थोड़ा सा Healthy ट्विस्ट देकर उसे और भी मज़ेदार बनाती हूँ, ताकि हमारे बिजी लाइफस्टाइल में हम अपने टेस्ट बड्स और हेल्थ दोनों का ध्यान रख सकें। और आपने देखा ही इसे बनाना कितना आसान है। अब 15 से 20 मिनट में आप इसे कभी भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो अब pavbhaji बनाना बच्चों का ही खेल है। आपको आज की Recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं अपने कुकिंग के पैशन को फॉलो कर सकूं। आपका हर एक लाइक और कमेंट मुझे बहुत मोटिवेट करता है। और हो सके तो मेरे Instagram और Facebook page homemade happiness with Manisha को भी फॉलो करें। मैंने कोशिश की है कि आपके साथ हर छोटी डिटेल्स भी शेयर करूं ताकि बिगनर्स भी इसे बहुत ही आसानी से बना सके। फिर भी अगर आपको किसी तरह का भी डाउट है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.